हेलो फ्रेंड्स, सभी को नमस्कार। Welcome back to my youtube channel. साथियों, आज की वीडियो में आप देखेंगे एक शिक्षण योजना जो कक्षा आठ विषय गणित से संबंधित है, जिसका प्रकरण है एक्सरसाइज थर्टीन वृत्त और चक्रीय चतुर्भुज, एक्सरसाइज थर्टीन सी। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको इसी प्रकार की अन्य वीडियो के नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलते रहें। यदि आप चाहते हैं कि आपको इस प्रकार की वीडियो आपके व्हाट्सएप या टेलीग्राम पर मिले तो इसके लिए मैंने दो ग्रुप बनाए हैं। दोनों ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की शिक्षण योजना। सबसे पहले एक टेबल बनाएंगे। टेबल में चार कॉलम होंगे, दिनांक, कक्षा, विषय और समय। कक्षा आठ, विषय गणित, समय चालीस मिनट। पहला हेडिंग लर्निंग आउटकम, बच्चे चक्रीय चतुर्भुज के विषय में जानते हैं। नंबर दो पर हेडिंग आता है प्रकरण, चक्रीय चतुर्भुज एक्सरसाइज थर्टीन सी। नंबर तीन पर सीखने सिखाने की सामग्री, पाठ्य पुस्तक, दीक्षा ऐप, ब्लैक बोर्ड एटसेट्रा। नंबर चार पर सीखने सिखाने की प्रक्रियाएं। यहाँ पर आपको चार कॉलम बनाने होंगे। पहला कॉलम क्रम संख्या का, दूसरा चरण, फिर समय और नंबर चार पर आकलन के तरीके। पहला हेडिंग आता है शिक्षण की शुरुआत में, इसका समय पांच मिनट और आकलन का तरीका प्रश्न उत्तर। क्योंकि बच्चे वृत्त व चतुर्भुज की जानकारी रखते हैं, शिक्षक बच्चों को बताएंगे कि बच्चों आज हम चक्रीय चतुर्भुज, चक्रीय बिंदु एवं चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण के विषय में जानेंगे। अगला हेडिंग शिक्षण के दौरान, इसका समय पच्चीस मिनट और आकलन का तरीका अवलोकन। बोर्ड पर एक चित्र बनाएंगे, बच्चों को बताएंगे यदि किसी चतुर्भुज के चारों शीर्ष एक ही वृत्त पर हो तो वह चतुर्भुज चक्रीय चतुर्भुज कहलाता है। ए बी सी डी चक्रीय चतुर्भुज है। कोण ए के सामने कोण सी तथा बी के सामने कोण डी है। ए एवं सी तथा बी एवं डी सम्मुख कोण कहलाते हैं। एक चित्र बनाएंगे बोर्ड पर। किसी वृत्त पर स्थित बिंदु को चक्रीय बिंदु कहते हैं। बिंदु एस आर क्यू पी चक्रीय बिंदु है। इस तरह से बच्चों को बोर्ड पर चित्र बनाकर क्लियर कराएंगे और साथ ही चार्ट पेपर पर भी ये चित्र बनाकर ले जाएंगे ताकि बच्चों को इसमें इंटरेस्ट आए। अगला हेडिंग शिक्षण के बाद में, इसका समय पांच मिनट और आकलन का तरीका सहभागिता। इसका समय वैसे कुल मिलाकर दस मिनट होता है, लेकिन हमने इसको डिवाइड किया है। पहले पांच मिनट में बच्चों को एक क्वेश्चन कक्षा में हल करने के लिए देंगे और अगले पांच मिनट गृह कार्य के लिए। यहाँ पर आप एक आसान सा क्वेश्चन बच्चों को घर पर करने के लिए देंगे। अगला हेडिंग शिक्षक की आगामी योजना। यहाँ पर आपको अपनी आगामी योजना का वर्णन कर देना है। तो साथियों, यह थी आज की शिक्षण योजना जो मैंने आपके सामने प्रस्तुत की है। आशा करता हूँ आपको पसंद आएगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।